तो गाइज अगर आप भी TCS के लिए कहीं जॉब देख रहे हो तो आप लोग के लिए TCS BPS सबसे मास हायरिंग लेके आई हुई है, जो कि गाइज ये ट्रेनिंग पोस्ट के लिए ये हायरिंग कर रही है। जिसकी क्वालिफिकेशन की बात करें गाइज, इसमें आपके पास बीकॉम की डिग्री होनी चाहिए, BA, BA, BBI, BBA, BBM, BMS, BSc, ये डिग्री आपके पास होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन ये रहने वाली है गाइज। इसके अलावा गाइज आपके जॉब जो है फुल टाइम होने वाली है। ब्रांच की बात करें तो किसी भी ब्रांच से तो गाइज आप लोग अप्लाई कर लेना। बैच 2021, बैच 23, 24 या 25 बैच के कैंडिडेट हो और आप फ्रेशर्स हो और लोकेशन अक्रॉस इंडिया देख रहे हो तो आप लोग अप्लाई करना। लास्ट डेट गाइज आपको मैं बता दूँ कि 11 सितंबर आपके लास्ट डेट रहने वाले हैं। आप लोग आज इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जाओगे तो आपको यहाँ पे TCS career, TCS India career नाम से आपको यहाँ दिखेगा। टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज में start your success with BP, inviting graduate in arts and commerce YP 2025 to apply for TCS BPS hiring. तो गाइस 2025 बैच के लिए हायरिंग निकाले हुए हैं। तो चलिए गाइस इनकी जॉब डिस्क्रिप्शन डिटेल्स में देख लेते हैं। तो गाइस आप लोग यहाँ से देख सकते हो इंपॉर्टेंट अपडेट। सबसे पहले मैं बता दूं कि रजिस्ट्रेशन एंड डेट गाइस 11 सितंबर रहने वाली है। 11 सितंबर से पहले आपको रजिस्ट्रेशन कर देना है और टेस्ट डेट गाइस 11 अक्टूबर फ्राइडे को ये होने जा रही है। तो गाइस सबसे बड़ी अपडेट मैं आप लोग को बता रहा हूँ। इसके अलावा जो पासिंग ग्रेजुएट हैं 2025 कैंडिडेट के, उनके लिए क्या TCS BPS hiring से रिलेटेड बताया गया, ये आप लोग को मैं यहाँ दिखाने वाला हूँ। तो गाइज ये जो जॉब निकली हुई है ये आर्ट्स एंड कॉमर्स ग्रेजुएट के लिए निकली हुई है, जो कि 2025 ग्रेजुएटिंग बैच होनी चाहिए। साथ ही गाइज आप लोग मैं बता दूं कि जो अभी बताया कि 11 सितंबर लास्ट डेट रहने वाली है। इसके अलावा आप लोग यहाँ से कैसे अप्लाई करना है, क्या एप्लीकेशन प्रोसेस होने वाली है, सब कुछ गाइस यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ TCS BPS hiring के लिए। जहाँ पे आप लोग देख सकते हो स्टेप 1 रहेगा, step 2, step 3 and step 4 रहने वाले हैं, स्टेप 5 भी रहने वाले हैं। सबसे पहले गाइज आपको नेक्स्ट स्टेप पोर्टल पे जाके लॉगिन करना होगा। यहाँ क्लिक करोगे तो आपके ओपन हो जाएंगे पेज। फिर आपको एप्लीकेशन फॉर्म में डिटेल्स भरना है, जहाँ पे आधार कार्ड और date of birth as per Aadhaar card ये मैंडेटरी है अपडेट करना। उसके बाद guys please ensure to check the details are updated correctly without any error before submission. तो गाइस सबमिशन पहले आप सब कुछ एरर आप लोग चेक कर लेना। अगर कुछ भी इनकोरेक्ट डिटेल सबमिट होता है तो गाइस आपके कैंडिडेट को ये डिस्क्वालिफिकेशन के रूप में देखने वाले हैं। गाइस सब कुछ गाइस केयरफुली आपको फिलअप करना है। Then guys registration करना है apply for TCS BPS hiring process के लिए, जिसमें दो सिनेरियो गाइस, दोनों सिनेरियो आपको वन बाई वन बताता हूँ। पहले में अगर आप रजिस्टर्ड यूजर हो तो काइंडली लॉगिन करना है और अपने एप्लीकेशन फॉर्म को कंप्लीट करना है। Upon submission click on apply drive पर कर दोगे। अगर आप न्यू कैंडिडेट हो, अगर अभी तक आपने रजिस्टर कभी नहीं किया हुआ है तो ये आपके लिए है। सबसे पहले रजिस्टर नाउ पे क्लिक करना है और कैटेगरी गाइज BPS चूज करना है। उसके बाद प्रोसीड करना है अपनी डिटेल्स फिल करके, फिर सबमिट करना एप्लीकेशन फॉर्म को, फिर आप लोग अप्लाई ड्राइव के लिए क्लिक कर सकते हो। देन नेक्स्ट स्टेप गाइज है यहाँ पे कि select your mode of test in centre and choice your preferred test centre and then click apply. Please note test centre once chosen can not be change. तो गाइज आपको अपने सेंटर को खुद चूज करना है, जो कि इन सेंटर आपके एग्जाम होने वाले हैं, तो अपने लोकेशन के अकॉर्डिंग चूज कर सकते हो।
Then finally guys step five होता है कि to confirm your status, check track your application, the status should reflect as apply drive. तो गाइज जब आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाएंगे तो आप लोग अपनी एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकते हो, जहां पे आपको अप्लाइड फॉर ड्राइव देखने को वहां मिल जाएगा। ये गाइज इनकी एप्लीकेशन प्रोसेस है। नेक्स्ट गाइज यहाँ पे टेस्ट पैटर्न के बारे में हम लोग देखने वाले हैं कि क्या टेस्ट पैटर्न आपके होने वाले हैं। The test is of five minute duration and comprises of below X section. आपके गाइज तीन सेक्शन होंगे, numerical ability, reasoning ability and quantitative aptitude. Guys तीन आपके सेक्शन हैं, तीनों मिला के पचास मिनट मिलेंगे और इसमें आपके एग्जाम को कंप्लीट करना होगा। ये सबसे बड़ी अपडेट आप लोग के लिए है। इसके अलावा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सबसे इंपॉर्टेंट गाइज रहने वाली है, इसके बारे में वन बाय वन आप लोग देख सकते हो गाइज। सबसे पहले फुल टाइम ग्रेजुएट होने चाहिए। इसके अलावा कोई बैकलॉग या एक्सटेंडेड एजुकेशन नहीं होना चाहिए, गैप ब्रेक इन एजुकेशन नहीं होना चाहिए। कोर्स टाइप आप लोग देख सकते हो फुल टाइम कोर्स रहने वाले हैं। वर्क एक्सपीरियंस गाइज ये केवल फ्रेशर्स के लिए निकला हुआ ट्रेनिंग इंटर्न रिक्रूटमेंट है गाइज। इसके अलावा आपके जो जॉब है twenty four into seven working environment में चलने वाला है, तो ये सबसे बड़ी अपडेट है गाइज। और एज की बात करें तो एट्टी इन ईयर्स मिनिमम और मैक्सिमम अट्ठाईस ईयर रहनी चाहिए। Then guys आप लोग अप्लाई कर सकते हो। तो ये सबसे अच्छी हायरिंग अपॉर्चुनिटी आई है, तो गाइज आप लोग डायरेक्ट जाके अप्लाई कर सकते हो। चलिए गाइज आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।